फ्रेंड्स, अगर आपको भी ऐसा लगता है कि पूरा दिन जो आपको मिलता है 24 आवर्स जो मिलता है, फिर भी आप एक पर्टिकुलर टाइम पे पढ़ नहीं पाते हो, या फिर आपके मन में एक हमेशा से थॉट आता है कि यार कितना घंटा मुझे पढ़ना चाहिए, क्या मुझे पांच घंटा पढ़ना चाहिए, क्या मुझे आठ घंटा पढ़ना चाहिए, क्या जब हमारे एग्जाम्स नजदीक आते हैं तो पूरे मुझे दिन भर बैठ के पढ़ना चाहिए। तो दोस्तों अगर ये सब सवाल आपके मन में चल रहे हैं ना दोस्तों, तो आपको ये वीडियो देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल JR Talks में। तो दोस्तों आज का हमारा एक बेहतरीन और ब्यूटीफुल सा टॉपिक है जिसका नाम है how much hour we should learn. यानी कि जब हम पढ़ाई करने के लिए बैठते हैं तो हमारे मन में क्या होना चाहिए कि हम कितना बैठ के पढ़े, क्या हम सिर्फ आधा घंटा बैठ के पढ़े वो इनफ हो जाएगा, क्या हम लोग एक घंटा पढ़े दो घंटा पढ़े तो हम सेटिस्फाई हो जाएंगे, क्या हमें जो आंसर है वो लर्न हो जाएंगे उतने टाइम में, और क्या जो टॉपर्स फॉलो करता है वही हमें फॉलो करना चाहिए क्या। तो यहां पे सभी सवालों का जवाब आपको मिलने जा रहा होगा, तो ये वीडियो को आपको बस एंड तक देख लेना है। तो सबसे पहले आ जाते हैं कि आप लोग को पढ़ाई करना क्यों है, ठीक है ना। एक बेसिक सा सवाल है, I know आप बोलोगे कि सर ये क्या बात हुई, आप तो बता रहे पढ़ाई करना चाहिए, आप पूछ रहे हो क्यों पढ़ाई करना चाहिए। तो पढ़ाई इसलिए करना चाहिए कि आप जब कोई भी चीज को पढ़ते हो तो आकि उसको याद रख सको, और याद जब रखोगे तभी एग्जाम में उसको लिख पाओगे और तभी आपके रिजल्ट या फिर परसेंटेज अच्छे आएंगे, करेक्ट है। तो याद कैसे करें, तो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि सबसे पहली बात आपको कितना घंटा पढ़ना चाहिए ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। ये डिपेंड किस पे करता है, पर्सन टू पर्सन। अब यहां पे आप देखोगे एक छोटा पर्सन एक बड़ा पर्सन है, करेक्ट है। यानी कि हर एक बच्चे का मेंटालिटी जो होता है वो अलग होता है। अगर आप मुझे ऐसा बोलोगे कि सर आप जाके टेंथ का बोर्ड एग्जाम जाके लिख के आ जाओ, ठीक है, तो मैं जाऊंगा, मार्च में पेपर होता है, मैं जाके लिख के आऊंगा और मैं बिना कुछ पढ़े मैं आराम से 80% स्कोर कर सकता हूं। मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि मैं 95% लाऊंगा, अरे यार हमको भी पढ़ना पड़ेगा ना, लेकिन मेरे पास जितना नॉलेज है मैं जाऊंगा तो एटलीस्ट मैं 70-80% में निकाल सकता हूं, क्योंकि मेरे पास क्या है, कंसेप्ट है पूरा, क्योंकि मैंने पढ़ा हुआ है, इतना पढ़ाया हुआ है तो मेरे पास कंसेप्ट है, भले मैंने उसको याद नहीं किया लेकिन मेरे पास कंसेप्ट तो है, और कंसेप्ट है मतलब मैं खुद से ओन वर्ड में भी लिख के आऊंगा आज के डेट में तो भी मैं 70 से 80% मार्क्स निकाल सकता हूं by giving the board examination right now, ठीक है। लेकिन यही चीज आपको मैं पूछूं कि क्या आप दसवीं के स्टूडेंट हो, जाके फाइनल एग्जाम लिख के आओ, बोर्ड एग्जाम लिख के आओ, आप, आप निकाल पाओगे मार्क्स? नहीं। तो आप बोलोगे सर पढ़ने का टाइम चाहिए, करेक्ट है। तो पढ़ने का टाइम चाहिए यानी कि हर बच्चा जो होता है वो पढ़ने का टाइम मांगता है, और हर बच्चे का जो पढ़ने का टाइम पीरियड होता है वो भी अलग अलग होता है, क्योंकि हर बच्चे का दिमाग जो होता है वो भी, उसका ग्रास्पिंग पावर भी जो होता है वो अलग अलग होता है। कुछ बच्चे सिर्फ आधा घंटा बैठ के पढ़ते हैं और उनको चार क्वेश्चन के आंसर्स लर्न हो जाते हैं, कुछ बच्चे दो दो घंटा बैठ के पढ़ते हैं तो भी उनको आंसर्स लर्न नहीं होता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। यानी कि हर बच्चे का एक याद करने का जो कैपेबिलिटी होता है there are totally different. तो obviously the learning hours should be dependent upon the person and it varies from person to person, ठीक है। हो सकता है कुछ बच्चे ने कंसेप्ट बहुत अच्छी तरीके से सीखा हुआ है, हमारे वीडियोस उसने देखे हुए हैं, JR Tutorials के लेक्चर वीडियोस वो देखता है, उसका पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज उसको क्लियर है। अब वो टॉपिक सिर्फ जाके देखेगा और उसको याद करेगा तो उसको विद इन आधा घंटा वो टॉपिक पूरा लर्न हो जाएगा। लेकिन जो बच्चा बिल्कुल कंसेप्ट नहीं पता है उसको, वो किसी का वीडियो नहीं देखता है फॉर एग्जाम्पल, या फिर वो कंसेप्ट जब स्कूल में पढ़ाया जाता है या फिर कहीं पे भी पढ़ाया जाता है, क्लासेस में पढ़ाया जाता है, वो ध्यान नहीं देता और सिर्फ आके वो क्वेश्चन के आंसर्स को याद करने बैठता है, रट्टा लगाने की कोशिश करता है, तो उसको जल्दी याद नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यार उसने कंसेप्ट सीखा ही नहीं। यानी कि जो बच्चे को आधा घंटा लग रहा था कंसेप्ट लर्न करने के लिए, लर्निंग करने के लिए, वो बच्चे को ज्यादा टाइम लगेगा, हो सकता है एक घंटा। लर्न उसको भी होगा, ऐसा नहीं है कि लर्न उसको नहीं होगा, लर्न उसको भी होगा, उसको भी समझ में आ जाएगा, लेकिन उसको ज्यादा टाइम लगेगा। यानी कि हुआ ना पर्सन टू पर्सन वेरी, तो डिपेंड करता है। तो हम ये नहीं बोल सकते कि कितना घंटा पढ़ना चाहिए। अब आप सबसे पहले आप अपने आप को पहचानो कि आपको कितना पढ़ना चाहिए, आप कितना पढ़ सकते हो, ताकि ये टॉपिक आपको समझ में आ जाए। ये पहला पॉइंट समझ में आ गया। दूसरा पॉइंट क्या होता है, नो टाइम इज इनफ। मैं हमेशा एक चीज बोलता हूं कि कोई बच्चा मुझसे मैसेज करता है, पूछता है कि सर क्या मैं रोज का तीन घंटा अगर पढ़ूं तो क्या मैं टॉपर बन सकता हूं क्या, क्या सर मैं पांच घंटा पढ़ूं तो मैं टॉपर बन सकता हूं क्या? तो देखो इस सवाल का जवाब मेरे पास नहीं है और मैं बोलूंगा कि ऐसा होता भी नहीं है कि आप चार घंटा रेगुलर अगर पढ़ोगे तो आप टॉपर बन जाओगे। हो सकता है आप चार घंटा पढ़ रहे हो तो कोई और पांच घंटा पढ़ रहा हो, तो आप क्या चौबीस घंटे तो चौबीस घंटे तो पढ़ नहीं सकते ना कि सबसे आगे अगर मुझे रहना है तो मैं चौबीस घंटा मेरे पास भगवान ने दिए तो चौबीस घंटे में से चौबीस घंटा मैं पढ़ूंगा। It is not practically possible ना। स्कूल जाना है, वॉशरूम जाना है, खाना खाना है, ये करना है, वो करना है, सब मैनेज नहीं होगा। तो आपको पता है कि आपके पास जितने भी वर्किंग आवर्स अवेलेबल है पढ़ाई के लिए उसको समर्पित कर दो, लेकिन उसमें भी स्मार्ट खेलो, हार्डवर्क नहीं करना है। तीन से चार घंटा लेके बैठ के एकदम रटा रट रटा रट पढ़ रहे हो, ऐसा नहीं करना है। कंसेप्ट को समझना है पहले, ताकि आपको कम से कम समय में ज्यादा जानकारी हासिल हो सके। तो यहां पे वही चीज बताने की कोशिश कर रहा हूं कि नो टाइम इज इनफ, आपके लिए टाइम कोई इनफ नहीं है। बस आपको क्या है, व्हाट यू वांट, आपको करना क्या है ये देखो। ये कोई होगा इंसान, तो मतलब ये राहुल सर है आपके, ठीक है, ये कोई एक व्यक्ति है, अब उसके दिमाग में चल रहा है मुझे टॉपर बनना है, मतलब आपको क्या करना है, आपको क्या बनना है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आप बोलोगे कि सर कितना घंटा पढ़ना चाहिए, लेकिन मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया कि कितना घंटा पढ़ना चाहिए टॉपर बनने के लिए, मैंने मेंशन नहीं किया। मैंने आपको सवाल पूछा है कि आपको कितना घंटा पढ़ना चाहिए, how much hour we should study, लेकिन इसमें डिपेंड करता है कि आप बनना क्या चाहते हो। अगर एक टॉपर बनना चाहते हो तो आपको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा ऑब्वियसली, सबसे जितने भी आपके साठ बच्चे होंगे आपके क्लास में उससे ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, तभी आपके मार्क्स आएंगे। अगर आपको एक एवरेज बनना है तो आपको उसके बीच का लेवल का पढ़ना पड़ेगा। और आपको ऐसा लगता है कि यार मेरे पास तो बहुत सारे पहले से ही रिसोर्सेस हैं, मेरे को सिर्फ एक नाम के लिए पढ़ाई करना है और बस पास होना है, तो सिर्फ पास होने के लिए पढ़ना है तो बस जाके लास्ट मोमेंट पे पढ़ लो, या फिर एक, एक दिन में आधा घंटा भी पढ़ रहे हो, एक घंटा भी पढ़ रहे हो, तो भी आप आराम से पास हो जाओगे बिना किसी एफर्ट्स के, है कि नहीं? तो सबसे पहले अपने आप को पूछो कि आपके बनना बनना क्या है, दिमाग में चलना चाहिए कि whether you want to become a topper और एवरेज पर्सन और जस्ट पासिंग मार्क्स काम चल जाएगा, तो वो अपने आप को सोचना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहां पे सोचना पड़ेगा कि आइडेंटिफाई योर शेड्यूल। भाई शेड्यूल बनाना जरूरी है, हमको पता होता है, जैसे कि मैं आज यहाँ पे आया हूं, मेरे को ये वीडियो बनाने हैं, ऐसे ऐसे करने हैं, मेरे पास शेड्यूल है। आपके पास शेड्यूल है क्या? आपको सात से बारह स्कूल जाना है, या फिर आप दोपहर वाले हो तो बारह से लेकर पांच स्कूल जाना है, या फिर नौ से तीन जाना है, तो एक दिमाग में शेड्यूल आ गया। लेकिन उसके बाद क्या करना है यार, घर पे आते हो, खाना खाते हो, पड़े रहते हो, टीवी देखते हो, तारक मेहता देखते हो, है कि नहीं? तो वो सब चीज तो अलग बात है यार, मैं भी देखता हूँ <laughs> वैसे, ये मत माइंड मत करना, मैं भी देखता हूँ, आज भी बड़ा हो गया हूँ लेकिन फिर भी मुझे वो शो बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। चलो उसकी बात हो गई बाद में, प्रमोशन कर दिया मैंने इन शॉर्ट, ठीक है। और दूसरी बात जो मैं बोल रहा था कि हाँ, कि आपको ये जो चीज मैं बता रहा हूँ शेड्यूल, तो आपको शेड्यूल प्लान करना पड़ेगा ना यार। आप अगर स्कूल से आ रहे हो तो आपके दिमाग में होना चाहिए, स्कूल से आते आते रास्ते में सोचो कि यार मैं घर पे जाऊंगा, आधा घंटा मैं ब्रेकफास्ट करूंगा, लंच करूंगा, जो भी करूंगा, आऊंगा, आधा घंटा रेस्ट करूंगा, थोड़ा आधा घंटा टीवी देखूंगा, उसके बाद तो भाई मेरे को पढ़ना है।
उसके बाद तो भाई मेरे को होमवर्क करना है। मैंने बताया time table, how to make a time table, JR talks पे भी, JR Tutorials पे भी, there are so many other videos also जो आपको टाइम टेबल बनाने में हेल्प करेगा। और स्मार्ट टाइम टेबल कैसे बनाए, JR Talks पे कुछ तीन या चार दिन पहले मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बनाया हुआ है, आप जाके चेकआउट तो करो और अपने दोस्तों के साथ बांटो यार, लोगों तक पहुंच रहा नहीं है वीडियो हमारे, तो प्लीज शेयर करो यार। आप लोग से बहुत नाराज हूं यार मैं। आपके लिए रेगुलर JR Talks पे जब से डिजिटल बोर्ड लगा है तब से रेगुलर तरीके से मैं JR Talks पे वीडियो ला रहा हूं। बीच में हम इन कंसिस्टेंसी के साथ नहीं आ पा रहे थे क्योंकि हमारे पास सेटअप नहीं था, लेकिन आज हमारे पास सेटअप है तो रोज एक वीडियो JR Talks पे डाल रहा हूं कंसिस्टेंसी, रोज सात से आठ बजे दोपहर रात के आसपास मैं एक वीडियो अपलोड कर दे रहा हूं, आपको दिख रहा होगा। और यार इतने कामयाब और इतने इतने अच्छे वीडियोस है ना, अगर आप सोचोगे ना कि मैंने क्या बताने की कोशिश करता हूं उस वीडियो में तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे वीडियोस को लाइक करो और शेयर करो यार, जितना हो सके लाइक करो, जितना हो सके शेयर करो। हर एक बच्चे को बोलो यार वीडियो को देखे और शेयर करे, ताकि यार हर बच्चे को ना ये बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा और बहुत आगे बढ़ेगा वो अपने लाइफ में, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो शेड्यूल प्लान करना है आपको टाइम टेबल की हेल्प से, हो गया। और दूसरा चीज, मेक योर टाइम टेबल। जिन्होंने नहीं बनाया टाइम टेबल कोई बात नहीं यार, टाइम टेबल हम यही तो होता है काम। टाइम टेबल का मतलब क्या होता है, नया नया टाइम टेबल बनाना होता है। ऐसा नहीं कि एक महीना टाइम टेबल बना लिया अगले एक साल तक फॉलो कर रहे हो। टाइम टेबल का काम ही है टाइम टेबल के हिसाब से अपडेट होते रहना। आज आपने टाइम टेबल बनाया, हो सकता है वो टाइम टेबल एक ही हफ्ता फॉलो होगा, एक हफ्ते के बाद शेड्यूल बदल जाएगा तो दूसरा टाइम टेबल बनाओ। टाइम टेबल बनाते रहना, लेकिन टाइम टेबल बनाओ और उसको फॉलो करो, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो please make your time table, कब खाना है, कब सोना है, कब पढ़ना है, कब होमवर्क करना है, कब ये लिखना है, कब वो पढ़ना है, कब वीडियोस देखने हैं, कब कंसेप्ट क्लियर करना है, इसका एक टाइम टेबल बनाओ। एक पेपर लो, दीवार के ऊपर लिखो, चिपका दो दीवार के ऊपर जहां बैठते हो। मैं तो यार बताऊं आपको, किचन में बैठ के पढ़ता था, मेरे पास एक छोटू सा कमरा था तो किचन में बैठ के पढ़ता था। कभी लाइट जली गई तो दिया जला के, केरोसिन वाला दिया होता है ना, वो जला के पढ़ता था, और एक लगाया हुआ था कि पढ़ना है भाई, तीन तीन चार चार बजे उठ के पढ़ता था। इसके लिए मैंने वीडियो बनाया था पावर ऑफ थ्री ए एम, और मेरे लिए हेल्पफुल था, तो हो सकता है आपके लिए हेल्पफुल होगा, लेकिन वो बात की बात है, वीडियो देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो टाइम टेबल बनाओ, चिपकाओ और फॉलो करो। Next thing, anything around two to three hours is good. मतलब मैं, मेरा पर्सनली सजेशन ये है कि कोई भी बच्चा दो से तीन घंटा पढ़ता है, पढ़ना मतलब सिर्फ पढ़ना, याद करना, समझना, ये होता है पढ़ना। पढ़ाई मतलब ये नहीं लिखाई हो रहा है बैठ के, पढ़ाई और लिखाई दोनों अलग अलग चीज है। लिखाई मतलब लिखना अलग होता है, होमवर्क करना अलग होता है, ठीक है, ये ध्यान में रखना। तो अगर आप दो से तीन घंटा पढ़ रहे हो तो it is well and good, उसको समझ के पढ़ो, अच्छे से समझो, सिर्फ नाम के लिए मत पढ़ो, ठीक है। और दूसरा चीज, होमवर्क टाइम अलग होता है, is very different time, don't mix it. लोग मिक्स कर देते हैं, सोचते हैं दो से तीन में पढ़ना है मेरे को, दो से तीन में लिखना हो गया। मम्मी को बोला, मम्मी ने पूछा पढ़ाई किया, हाँ मम्मी लिखा ना, दो से तीन घंटा मस्त एकदम अच्छे से लिखा, उसमें स्कूल का होमवर्क मिल गया था, कर लिया, हो गया पढ़ाई आपका पूरे दिन का। ऐसा मत करना, आपको पढ़ाई अलग रखना है दो से तीन घंटा, और आपका होमवर्क का कितना टाइम लगता है होमवर्क करने में, आधा घंटा एक घंटा लगता है, तो उसको अलग करो ना। उसके बाद काम क्या, खेलना ही तो है, खेलो, टीवी देखो, गेम खेलो, कुछ भी करो यार, लेकिन थोड़ा इस चीज को ध्यान में रखो, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट क्या है, वॉचिंग वीडियोस आर एक्सक्लूडेड. मतलब ये दो से तीन घंटा जो मैंने बोला, इसमें आपको वीडियोस भी नहीं देखना है, दो से तीन घंटा सिर्फ पढ़ना है। वीडियोस के लिए आपको अलग से टाइम निकालना पड़ेगा। वीडियोस फॉर एग्जांपल आप दिन में दो लेक्चर अगर देखते हो, हमारे वीडियोस अगर देख रहे हो JR Tutorials के, हमारा वीडियो ज्यादा से ज्यादा एक वीडियो मुश्किल से होता है पंद्रह से बीस मिनट का, या फिर मोस्टली आधा घंटे का। दसवीं में हो तो थोड़े बड़े वीडियोस बन रहे, आधे घंटे का बनेगा, ठीक है। उससे थोड़े बड़े स्टैंडर्ड के हो तो लगभग आधा घंटा फोर्टी फाइव, उससे ज्यादा बनाते नहीं हम लोग एक लेक्चर वीडियो रिकॉर्डेड वाला, लाइव की अलग बात है, ठीक है। तो आप अगर दो लेक्चर भी पूरे दिन में देख रहे हो एक सब्जेक्ट का, तो यानी कि आपको सिर्फ आधा घंटा या फिर एक घंटा देना है, वीडियोस देख लिया, कंसेप्ट क्लियर कर लिया और उसको याद करने बैठ गए, कंसेप्ट दो से तीन घंटा।
लर्निंग क्वेश्चन को आंसर्स को लर्न करने बैठ गए, इस प्रकार कर रहे हो तो यार एक एक दिन में आपके दो दो तीन तीन टॉपिक्स कवर हो जाएंगे और आप इतने आगे बढ़ जाओगे अपने दोस्तों से क्या पता। और हो सकता है एग्जाम में, आने वाले एग्जाम में यूनिट टेस्ट में ही आपके 90% आ जाए और आप पूरे क्लास के टॉपर बन के निकलो। समझ में आ रहा है? तो ये फॉलो करो, ये एक बार कोशिश तो करो, हो सकता है ये चीज आप जब सोचोगे, ये चीज जब जब आप एनालाइज करके उसके ऊपर इंप्लीमेंट करोगे ना, तो वो रिजल्ट्स आपको दिखेंगे, और वो रिजल्ट दिखेंगे ना जिस दिन आपको रियलाइज होगा कि मैं इंप्रूव हो गया और मैं इंप्रूव हो रहा हूं, डे बाय डे इंप्रूव हो रहा हूं, और ये चीज आपको करके देखना है तभी आपको रियलाइज होगा। क्लियर है? समझ में आ गया? तो उम्मीद करता हूं कि ये जो वीडियो था हमारा हाउ मच टाइम, इसका एक सवाल का जवाब बेसिक सा सवाल है, कोई एग्जैक्ट आंसर नहीं है, लेकिन मैंने बहुत सारे अलग-अलग तरीके से इसका सवाल का जवाब आपको देने की कोशिश की है। तो उम्मीद करता हूं कि आप ये वीडियो देख के सेटिस्फाई हो गए होंगे और ये चीज अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे। ठीक है, चलो फिर आज के लिए वीडियो इतना ही। Thank you so much for watching this video. Video कैसा लगा है प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर सकते हो, और, और भी कौन से टॉपिक्स आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता सकते हो, उसके ऊपर जल्द से जल्द वीडियोस हम बनाने की कोशिश करेंगे। और एक चीज, लाइक और शेयर जरूर से करना अपने दोस्तों के साथ। जैसे मैंने बोला कि शेयर आप नहीं कर रहे तो प्लीज शेयर टू एवरीवन, ताकि ये हमारा चैनल JR Talks प्लस हमारे जो प्यारे वीडियोस और मोटिवेशनल वीडियोस है और कुछ इंफॉर्मेटिव वीडियोस है वो सही हाथों तक पहुंच सके। तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। और फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी वीडियोस लेकर आएंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.